Now the question is, a bag contain 3 blue, 2 white, 4 red ball and a ball is drawn from the bag. मैंने एक लाइन लिखना भूल गया हूँ। A ball is drawn from the bag, what is the probability that it will be a white, blue, red. मतलब तीन क्वेश्चन दिए गए हैं। तो पहले हम यहाँ पे एक बैग बनाते हैं। क्या बोला है, 3 ब्लू बॉल है, 2 वाइट और 4 रेड balls है। और पहला क्वेश्चन क्या है, ए वाला, probability ऑफ वाइट। एक अपन ने बॉल ड्रॉ करी है तो उसमें से वाइट बॉल निकलने की probability कितनी है वो हमें निकालना है। तो total number of possible outcomes कितने हैं हमारे, टोटल बॉल जितने जितनी बॉक्स में बॉल है, बैग में बॉल है, उतने हमारे टोटल पॉसिबल आउटकम्स है। 3 7 9, 9 हमारे टोटल पॉसिबल आउटकम है। और अब इसमें से वाइट्स के वाइट कितने हो सकते हैं, वाइट की probability निकालने के लिए वाइट को काउंट करेंगे 2, ये हमारा आ गया 2/9। सेकेंड क्वेश्चन हमारा क्या पूछा है, probability ऑफ ब्लू कितनी होगी। ब्लू balls कितनी है हमारे बैग में, 3, और टोटल कितनी है 9। C red, again same question, question एक ही दिया बट अलग अलग balls का निकालने का बोल दिया गया। लाइक हेड और टेल का एक कॉइन को टॉस करने का बोल दिया और पूछ लिया आपसे कि हेड की probability कितनी है, और सेकंड क्वेश्चन बोल दिया टेल की probability कितनी है। वैसे ही यहाँ पे आपको 3 कलर्स की बॉल दे दी है और तीनों कलर की probability पूछ ली गई है। तो अगला है probability ऑफ रेड, जो कि हमारा है फोर बाई नाइन। फोर हमारा total number of red balls है और जो हमारा डिनोमिनेटर है टोटल नंबर ऑफ balls है वो 9 है। ये हमने निकाला probability. अब यहाँ पे एक चीज़ हम नोटिस करेंगे, वो क्या है, probability of white plus probability of black plus probability of red. अगर आप इन सबको सम करेंगे तो 1 आएगा। कैसे सम करते हैं, two by nine, three by nine, four by nine, कितना हो गया 4 7 9, नाइन बाई नाइन, इसको कैंसिल आउट करेंगे 1 आ जाएगा। तो ये एक हमारा एक और फार्मूला बनता है यहाँ पे कि एक इवेंट कैसे समझाऊँ, एक हमने फार्मूला देखा था अभी, P of E plus P E of C equals to 1। ये सेम फार्मूला ही यहाँ पे मैंने बताया फिर से। ओके, अब कुछ क्वेश्चन हम देखते हैं डेज पर। इसके बाद।